इद मिलादम बदा शुभाशे गड़ो यल्लर बाडली सुका शांती नहमती सिगली आरोगे दिन्दा बाडली पूरी उम्मत को हम ये पैगाम देना चाहते हैं हम लों सलामती को खायम रखे और अमन का दामन खायम रखे मिलादम नवी के जलसे में चुँके जुरूस नहीं निकाल सके आज जशने आईद मिलाद नवी सुलाला हु अलेही वसलम बड़े ही आला पैमाने पर हम लोग मस्जिद खादरिया एदगा खुदूस साब में हमने मनाया है माशाआलला हमारा पैगाम ये है पूरी उम्मत के लिए अमन औ सलामती का दौर हो और पूरे हिंदुस्तान को हम ये पैगाम हुदूर करीम सलनला ओली रहाएं को, areas चाहते हैं के सरकार के सदके में दीन मिला, इसलाम मिला, सारी नगवत हमें मिली है, قुरान मिला है हम ये चाहते हैं के हमारे भाई भी हमारे साथ मतविक रहें और तमाम भाईयों को भी दीनी भाईयों को गेरे दीनी भाईयों को भी हमने दर्स देना चाहते हैं कि एदे मिल Adjustullaurahu al कला अमीद करते हैं ये जलसे से जतने लोग शामिल हुए हैं आन चल्स उनके शामिल होने को खबूल फरमाए और जो हमारी सुनी जमियत औल्गलमा है बस्जिदे खादरिया कमिटी है और दूसरे जिमेदारान जो हमारे साथ में हैं अल्ला तबारक टाला इन सब को अरूज और तरक्यों कामियाभी अता फरमाए जिमेदारों ने आज सुबा दस बजे से लेकर शाम तक ब्लेट अता फरमाए अस्सलाम आलेकुम और रहमतुल्लाव वरकातों मैं सेयद ताजदीन बाबा नायब सदर सुनी जमियत औल्गलमा करनाटक यह आज इस मुखद्स दिन में मिलादु नवी के जलसे में चूंके जूरूस नहीं निकाल सके मैं मुबारक बात देता हूं जुमाम अस्मान शरीफ और उनके साथियों को कि खून का अतिया का जो क्यांप आपने किया ब्लड डोनेशन काम किया एक बहुत अच्छा मेसेज आपने इस मुल्क में इस रियासत में बेजा है मैं चाहता हूं कि हर साल मिलादु नवी के जलसे पे यह काम आगे बढ़ा है शुक्र तुमाम चैनल के नाजरीन को मीद मिलाद नवी के मुवारगबाद पेश करता हूं तो अलहम दिन में यहां पे ब्लड डोनेशन कैम्प काफी सक्सेस्फुल रहा और शाम में खादरिया मस्जिद के अंदर सुनी जमेत अलमा और जमा मस्जिद ट्रसवर्ड मिलकर मिलाद की अधिकी मुवर्र है मुलाना अब्दुल खादर शाव वाजिद ताजुदीन बननावजी साहब मुझूद थे और इनके खिताबात हुए सिरत नवी पर और इसके साथ कई शक्सियत पॉलिटिशिंस एमिनन परसनालिटीज पुरे महमान बन कर यहां पर तश्टीफ लाये अधिकी जानिब से गाइडलाइन जी गई थी जी जाफ पादन किया गया है जी अलहम्दुल्लाइब करनाटक सरकार की तरफ से जो गैडलेंस लेड़ान किये थे मिलादुन नभी का जलसा मनखित करने में तो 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 हम कोड़ प्रोटोकॉल्स फॉलो करते हुए यह जलसा म और नेश किये हैं गरिए इद मिलाद अब बदा शुबाशे गळो यल्लर बाडली सुका शांती नेमदी सिगली आरोगे दिन्दा बाडली मत्तो कोविड लिन्दे लिन्दे लरु सुरक्षित वागी इरली अन्ता हारेस्ताइब दन्यवाद उसकी बावजूद भी जो काम कि मस्जिद वाले और उस्मान शरीफ और उसका टीम ने किया हैं बहुत तारिफ करना चीए क्योंकि लिए ब्लोड डिनेशन शायद ये बार रेकॉर्ड होने वाला है और जो कुछ आज हम जिल्स ने उटा सके उसका जमेदार है हम सब लोग है क्योंकि लिए हमारे बीच मे जो लिद्रा नहीं है और जो कुछ जाए गवर्नमेंट के परिशन लेकियों करते हैं क्योंकि लिए अब सब कुछ पैंडमिक सब चले गया और साल में ये एक बार राते है पिछली दो साल हमारा कुछ इद कुछ ने मनाया ये तो इद मिलात करता है इसको ये तो माना चीए अब जो कुछ आज किया है बहुत तारिफ करना चाहिए देखिए आज सिर्फ बैंगलावर में नहीं सारे हिंदुस्तान में नहीं सारी दुनिया में मिलादुन नभी का जशन मनाया जा रहा है जशन इसलिए मनाया जा रहा है क्योंकि हम जो है खुजूर सुलेशलाथ लिए लिए सुलम की उम्त में अल्ला ने हमको पैदा फरमाया खुजूर सुलम की दौाओं से साफ जाहर होता है कि वो जब तक जन्नत में दाखल नहीं होंगे उस वक्त तक जो है उनका आखरी उम्मती दाखन नहीं हुगा जन्नत एक ऐसी जगा है वहाँ पर हम हमेशा रहना है तो इससे बढ़कर खुशी कोशी है इन्सान को सारे आलम में पुदूर स. अल्लाई उल्हीं का पैदा इशिदीन इदे मिलाज बनाया जा रहा है साथ और हर जिले में और हर चैर में हर टाउन में हर दिहात में आज हुजूर स. अल्लाई उल्हीं के याद भी हो रही है दौाएं भी हो रहे हैं दरोद्य शरीव भी पड़ा जा रहा है अज बड़े एक तमाम के साथ हर जगा महफिल सजाई हुई है मैं चाहूं रहा कि अल्लाई ये सब हम जितने लोग हुजूर की उमत से दौाएं भेजी हुई है या जिकर कर रहे हैं या दौाएं कर रहे हैं उसकी दौाएं को खुबल करें और हम लोगों कुछ चैन और सुकून के साथ हिंदुस्तान में रहने के लिए अल्लाई ताला एक फिजा शुरू करें कि हर इंसान हर आदमी चैन और सुकून के साथ जिन्दगी गुज़ाएं यहां बाच खादरिया में प्रसेशन के बिना यहां पर आज एक ब्रेट का क्याम का है अगाज हुआ है तो उसके बारे मैं आपका किना चाहिए बहुत अच्छी चीज़ है मैंने यहां के जो अराकिन को भी फोन करके कहा था मुबारक बाद भी दिया था यह जो खून है यह जो ब्लेड डोनेशन कैम्प है वो हर मस्जिद में इसका इंतजाम होना चाहिए इसे एक बहुत अच्छा मेसेज सारे हिंदुस्तान में जाएगा और खासकर हमारा जो खून है हमको नहीं मालुम किन लोगों को उससे फैदा होगा किन लोगों की जिन्दगी उसमें तो इसलिए चाहें कि हमारा खुद का एक बलड बैंक भी हो उसकी फिकर हो रही है और इंशालला बहुत जल्द हम इच्छा मकान में हमारा खुद का एक बलड बैंक भी होगा आज इद मिलाद है सारे आलम की खुशी का दिन है ये जार करने के लिए हम बैंगलोर में हर इद मिलाद के दिन ये माशालला चालीस पचास साल से हमारे बड़े करते आ रहे हैं और हम इसको फॉलो करते चले आ रहे हैं बड़े बड़े शानों शौकत के साथ इद कुदुस साब में हर हमेशा होता था क्योंकि प्रोटकॉल और इसके वज़े से गौर्णिन्न की वज़े से हर्दी दो साल से यहां पर मस्जिद में कर रहे हैं और माशालला मस्जिद में भी काफी तादाद आप देख रहे हैं कि काफी पबलिक आच चुकी थी काफी लीडर रहा है ये खुशी का मोखा है हर किसी के लिए जो है बहुत खुशी का मुखा है जिसके सद्खे में काइनाद बनी उनके सद्खे में जो है न हम भी खुशिया मनाते हैं हमार आइडिया नहीं था कि इन लोगों को बलाएंगे फिर भी हमें पता था कि अवरतें जरूर आएंगी उनकी लिए जो है हम अलग इंतजाम कर चुके थे हम लोगां करके थे एलान नहीं किये इसका अगर एलान करते तो शायद पांच टाइम पबलिक औरोतों की जियादा आती है